किसान आंदोलन पर साजिश का ट्वीट करने वाली Greta Thunberg ने ट्वीट के जरिए 13 और 14 फरवरी को भी लोगों से फिर से प्रदर्शन करने को कहा है। ग्रेटा ने अपने ट्वीट में लोगों से भारतीय दूतावास, मीडिया संस्थान और सरकारी दफ्तरों के पास आंदोलन करने के लिए कहा, यानी हर महत्वपूर्ण दफ्तर के बाहर प्रदर्शन की बात कही गई। ग्रेटा ने आंदोलन की तस्वीरों को सोशल मीडिया पर शेयर करने के लिए भी कहा है। तो बात सिर्फ इतनी नहीं है, बात आगे तक, प्लानिंग आगे तक। नीरज लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। नीरज, 13 और 14 फरवरी का भी जिक्र, यानी हर महत्वपूर्ण दफ्तर पर, चाहे वो दूतावास हो, चाहे वो मीडिया हाउस हो या बाकी दूसरे सरकारी दफ्तर, वहां पर भी प्रदर्शन की बात, सीधा सीधा डायरेक्शन। इसीलिए सवाल उठ रहा है कि क्या इन पर कानूनी कार्रवाई होगी, इसलिए क्योंकि भारत की एकता अखंडता को इस कैंपेन के जरिए ठेस पहुंचाने की कोशिश की है, और अब तो ये बड़ा सबूत जिसमें खालिस्तानी कनेक्शन भी।
बिल्कुल, सिख फॉर जस्टिस का नाम है और Greta Thunberg के बारे में ये कह सकते हैं गायत्री की उम्र भले कम हो इनकी, लेकिन कारनामे बहुत बड़े बड़े हैं। दूसरी अहम बात कि इन्होंने जो मुहिम अपील की है लोगों से कि तेरह चौदह तारीख को भारतीय दूतावासों और उच्चायोगों के बाहर प्रदर्शन करें कृषि कानूनों के मसले पर, तो आपको बता दें इस अपील को भारत सरकार या विदेश मंत्रालय बहुत गंभीरता से लेगा। पहले भी इस तरह की अपील की गई है दूसरे संगठन की तरफ से, खासकर खालिस्तानी संगठन की तरफ से। तब तमाम दूतावासों में और वहाँ की सरकारों से भारत सरकार की तरफ से कहा गया था कि वहाँ की सुरक्षा व्यवस्था को पुख्ता करें। जैसे यहाँ जो भी एम्बेसी हैं, जो भी उच्चायोग है, उनकी सुरक्षा की व्यवस्था भारत सरकार की जिम्मेदारी है। तो जहाँ भी भारतीय दूतावास और उच्चायोग है वहाँ की जिम्मेदारी उन देशों की सरकारों की होती है। और विदेश मंत्रालय पहले भी कई देशों की सरकारों को ये कह चुका है कि आप वहाँ सुरक्षा व्यवस्था मुहैया कराएं अगर इस तरह का कोई भी प्रोटेस्ट होता है।
हम्म।
Greta Thunberg के मामले में देखिए गायत्री, ये लोग अब एक्सपोज हो रहे हैं। Greta Thunberg का मामला हो या रिहाना का मसला हो या मियाँ खलीफा का मसला हो, ये तमाम लोग जो है एक्सपोज हो रहे हैं।
जी।
और अब इस तरह का अगर कोई ट्वीट आता है तो आम लोग भी, क्योंकि आम लोगों को बहुत ज़्यादा इन तमाम ट्वीट से फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय मुहिम में भारत सरकार की भी यह कोशिश रहती है कि भारत विरोधी कोई अभियान न हो इस तरह का। और अमेरिका के बयान के बाद तो अब ये साफ हो गया, जिस तरह से अमेरिका ने भारत के कृषि कानूनों का समर्थन किया, उससे एक बात तो साफ है कि भारत इस मसले पे अंतर्राष्ट्रीय मुहिम कुछ भी।
समर्थन किया है। हम्म। बिल्कुल नीरज।